मुख्यमंत्री जी, इबादत एक मुकाम तक ले जाती है, आगे का रास्ता मोहब्बत दिखाती है, लेकिन आज जिस तरह की राजनीति, बदले की राजनीति हो रही है महाराष्ट्र में, और आपने पहले हिमाचल की बेटी का सवाल उठाया था, आज वो आग पूरे महाराष्ट्र में फैल रही है।
लेकिन मैं तो इस बात को लेकर के पहले से व्यक्तिगत रूप से इस चीज़ के कि बदले की भावना से राजनीति नहीं होनी चाहिए। हालांकि हिमाचल प्रदेश में भी इस प्रकार का प्रचलन पिछले कुछ वर्षों से बना हुआ था। जब सरकार बदलती थी तो बदले की भावना से एक दूसरे के खिलाफ मामले दर्ज होते थे, कार्रवाई होती थी और अंततः परिणाम उसका कुछ नहीं होता था। और इसी तरह से, इसी तरीके से कुछ एक प्रदेशों में इस प्रकार से अगर कर रहे हैं तो वो बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। जहाँ विशेष तौर से अगर महाराष्ट्र की बात कर रहे हैं, महाराष्ट्र में जो सरकार बनी है वो सरकार जो है सही मायने में कह सकता हूँ कि नेतृत्व करने का नैतिक अधिकार ही खो चुकी है, क्योंकि जिस मूल आधार पर Shivsena बनी थी कांग्रेस के विरोध में, आज उसी के साथ मिलकर के सरकार बनाकर चला रही है और वो कॉम्प्रोमाइज़ होकर के चल रही है, उनके हिसाब से चल रही है। और ख़ास तौर से वहाँ पर जिस प्रकार से लोक लोकतांत्रिक मूल्यों का वहाँ पर जो हनन हो रहा है, आदमी के जीवन को संकट में डाल करके इस प्रकार से सरकार के माध्यम से परेशान किया जा रहा है, तो वो दुर्भाग्यपूर्ण है। हिमाचल की बेटी का भी अब जहाँ जिक्र करते हैं तो आ, उनके साथ भी व्यवहार उचित हुआ है, ऐसा नहीं, और हाई कोर्ट ने उस पर अपना जजमेंट दिया हुआ है।
समान नागरिक आचार संहिता की बात हो रही है पूरे देश में, इस पर लेकर आपका क्या विचार है?
हमने हिमाचल प्रदेश में इस सारे विषय को लेकर के एग्जामिन करने के लिए कहा है क्या किया जा सकता है, क्या चीज़ें हिमाचल के परिप्रेक्ष्य में उसमें बेहतर हैं, उनको किस तरह से सोचना चाहिए, करना चाहिए, उन तमाम बातों को लेकर के विचार चला हुआ है। लेकिन जब सारी चीज़ें चर्चा करने के बाद हम किसी निष्कर्ष पर पहुँचेंगे तो निर्णय करेंगे।